तो दोस्तों आज साइंस का सातवां सेट हम लोग देखेंगे। सभी प्रश्नों को अच्छे से पढ़कर आप लोग उसका जवाब दीजिएगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस का जवाब सही सही देने का कोशिश करिएगा और जिस प्रश्न में आपको कन्फ्यूजन हो उस प्रश्न को सही उत्तर के साथ कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ताकि आपको आगे से कन्फ्यूजन ना हो। तो चलिए अब सेट का पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों सेट का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक हैं? ए हरित लवक, बी पत्ती, सी स्टोमेटा या डी जड़। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, हरित लवक। 2 नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी विलयन का पीएच मान 0 हो तो विलयन कैसा होगा? ए अम्लीय, बी क्षारीय, सी उदासीन या डी कोई नहीं। तो इसमें आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि जब किसी भी विलयन का पीएच मान 0 से 6 तक रहता है तो वो अम्लीय होता है, अगर 7 है तो उदासीन होगा, अगर 7 से ऊपर है तो वो क्षारीय होता है। इसलिए आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, अम्लीय। 3 नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडल में CO2 का कितना प्रतिशत है? ए 0.3%, बी 0.03%, सी 0.21%, डी 0.0003%। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, 0.03%। 4 नंबर क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति के कारण लोहे में जंग लगता है? ए शुष्क वायु, बी आर्द्र वायु, सी कार्बन डाइऑक्साइड या डी तेल। तो आपका इसमें सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, आर्द्र वायु। आर्द्र वायु को आप लोग नम वायु भी बोल सकते हैं, जिसमें नमी पाया जाता है। 5 नंबर क्वेश्चन है, अवायवीय श्वसन कोशिका के किस भाग में होता है? ए कोशिका द्रव में, बी हरित लवक में, सी कोशिका झिल्ली में या डी केंद्रक में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, कोशिका द्रव में। 6 नंबर क्वेश्चन है, यदि आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर हो तो कौन सा कथन सत्य होगा? ए आई बराबर आर, बी आई बराबर 2r, सी 2i बराबर आर तथा D I is greater than R. तो इस क्वेश्चन में आप लोगों को एक चीज़ और समझा देते हैं कि आपतन कोण को आई तथा परावर्तन कोण को आर क्यों बोला जाता है। आपतन कोण का इंग्लिश होता है इंसिडेंट एंगल, इसलिए इसको आपतन कोण को आई बोला जाता है तथा परावर्तन कोण का होता है रिफ्लेक्ट एंगल, इसलिए इसको आर से सूचित किया जाता है। और आपतन कोण तथा परावर्तन कोण हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही आंसर होगा, आई बराबर आर.
7 नंबर क्वेश्चन है, रक्त किसके कारण लाल दिखाई देता है? A thrombin, B haemoglobin, C platelets या डी फाइब्रिन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन के और भी बहुत सारे कार्य हैं, जिसमें आपको हम एक मुख्य कार्य के बारे में बतलाते हैं। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं में पाए जाने वाले प्रोटीन का एक प्रकार होता है। यह फेफड़ों से शरीर के ऊतकों तक ऑक्सीजन को ले जाने का काम करता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड को वापस फेफड़ों तक लाने का भी काम करता है। तो आपका क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं अब। माध्यम बदलने पर प्रकाश के वेग का बदलना क्या कहलाता है? ए अपवर्तन, बी परावर्तन, सी आवर्धन या डी कोई नहीं। तो इस घटना को हम लोग अपवर्तन कहते हैं, इसलिए आपका इसमें सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। 9 नंबर क्वेश्चन है, रेजिन किस पौधे का उत्सर्जी पदार्थ है? ए बबूल का, बी कनेर का, सी पीपल का या डी चीड़ का। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, चीड़ का। 10 नंबर क्वेश्चन है, किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? ए उत्तल दर्पण, बी अवतल दर्पण, सी दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, अवतल दर्पण। इसको हम आप लोगों को डायग्राम से समझा देते हैं कि कैसे अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। इस फिगर के माध्यम से आप लोग समझ सकते हैं कि फोकस दूरी ऋणात्मक कब होती है और धनात्मक कब होती है, और ये किस दर्पण में ऋणात्मक और किस दर्पण में धनात्मक होगी। आप लोग देखिएगा इसको कि एक अवतल दर्पण है, इसका परावर्तक सतह आपको दिख रहा होगा, इस साइड इसका परावर्तक सतह है और इस साइड इसका कलई किया हुआ भाग है। तो अवतल दर्पण में फोकस बिंदु जो होता है वो दर्पण के परावर्तक सतह के तरफ होता है, तो इसकी फोकस दूरी भी दर्पण के सामने ही होगी, परावर्तक सतह के सामने। तो जब भी कोई दूरी परावर्तक सतह के सामने नापी जाती है तो ये हमेशा ऋणात्मक होती है, और जब दर्पण के पीछे का दूरी जो भी हम लोग नापेंगे वो धनात्मक होता है। इसीलिए अवतल दर्पण में जो है आपका फोकस दूरी हमेशा ऋणात्मक होता है, जबकि उत्तल दर्पण में धनात्मक होगा। क्योंकि उत्तल दर्पण में आप लोग गौर कीजिएगा कि उत्तल दर्पण में जो फोकस बिंदु है वो दर्पण के पीछे बनता है, तो इसका फोकस दूरी भी दर्पण के पीछे ही बनेगा। तो हम अभी जस्ट आप लोग को बताया कि परावर्तक सतह के साइड जो भी बनेगा दूरी वो ऋणात्मक होगा और दर्पण के जो भी पीछे बनेगा वो धनात्मक होगा। तो आशा करते हैं कि इस क्वेश्चन में आप लोगों को दूरी का धनात्मक या ऋणात्मक होने का कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। तो देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन 11 नंबर, इनमें से कौन बुद्धि और चतुराई का केंद्र है? A cerebrum, B cerebellum, C medulla या डी कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, सेरिब्रम।
12 नंबर क्वेश्चन है, वास्तविक सूर्यास्त और आभासी सूर्यास्त के बीच लगभग कितने समय का अंतर होता है? ए 1 मिनट, बी 2 मिनट, सी 3 मिनट या डी 4 मिनट। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा 2 मिनट। 13 नंबर क्वेश्चन है, परागकोश में क्या पाए जाते हैं? ए दलपुंज, बी बाह्य दलपुंज, सी परागकण या डी स्त्रीकेसर। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा परागकण। 14 नंबर क्वेश्चन है, ओम के नियम में कौन अचर राशि है? ए प्रतिरोध, बी ताप, सी धारा तथा डी कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा ताप। 15 नंबर क्वेश्चन है, लंबाई बढ़ाने से चालक तार के प्रतिरोध पर क्या असर पड़ता है? ए प्रतिरोध बढ़ जाता है, बी घट जाता है, सी अपरिवर्तित रहता है या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, जब लंबाई बढ़ाया जाता है चालक तार का तो उसका प्रतिरोध भी बढ़ जाता है। 16 नंबर क्वेश्चन है, चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस डाली जाती है? Option A ammonia, B nitrogen, C oxygen तथा डी हाइड्रोजन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा नाइट्रोजन। इसमें आपका सवाल ये भी हो सकता है कि चिप्स के पैकेट में नाइट्रोजन गैस ही क्यों भरा जाता है, ऑक्सीजन को क्यों नहीं भरा जाता? क्योंकि ऑक्सीजन तो हम लोग के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, हम लोग ऑक्सीजन गैस ही श्वसन के माध्यम से लेते हैं, तो वो क्यों नहीं भरा जाता, नाइट्रोजन ही क्यों भरा जाता है? तो आपको बता दें, ऑक्सीजन गैस किसी भी पदार्थ के साथ बहुत जल्दी अभिक्रिया कर लेती है, जबकि नाइट्रोजन ऐसा नहीं करता क्योंकि वो बहुत कम अभिक्रियाशील होता है। तो इसी कारण हम लोग नाइट्रोजन गैस का उपयोग इस पैकेट में करते हैं। 17 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपकरण विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है? ए विद्युत हीटर, बी विद्युत पंखा, सी एसी या डी कूलर। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा विद्युत हीटर। इस क्वेश्चन में देखिए आप लोग कि विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का कार्य का अर्थ क्या होता है कि हम लोग को विद्युत धारा लेके वो ऊष्मा दे रहा है, तो ये काम जो है विद्युत हीटर का होता है, इसलिए आपका सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए हुआ है। 18 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्राथमिक रंग कौन कौन है? ए लाल, बी नीला, सी हरा या डी तीनों। तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि प्राथमिक रंग की श्रेणी में 3 रंगों को रखा गया है, रेड यानी लाल, ग्रीन यानी हरा और ब्लू यानी नीला। इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में RGB भी कहते हैं। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही होगा, तीनों कलर प्राथमिक रंग में आता है और इन रंगों को आपस में मिलाने से जो रंग हम लोग को प्राप्त होता है उसको द्वितीयक रंग कहते हैं।
तो याद रखिएगा, कभी कभी आपका प्राथमिक रंग की जगह पे द्वितीयक रंग भी पूछ सकता है, तो इन तीनों को छोड़ के जो भी रंग होगा वो सारा द्वितीयक रंग के श्रेणी में आएगा। 19 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 1 ग्राम सोना से लगभग कितना लंबा तार खींचा जा सकता है? ए 1 kilometre, B 2 kilometre, C 3 kilometre या डी 4 किलोमीटर। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा 2 किलोमीटर। 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, और ये आज के सेट का आखिरी क्वेश्चन है। तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा होता है? ए छोटा, बी बड़ा, सी अपरिवर्तित रहता है या डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आप लोग गौर कीजिएगा कि आप लोग अपने डेली लाइफ में एक चीज़ देखे होंगे कि जब भी हम लोग अंधेरे से अगर रोशनी में जाते हैं, मान लीजिए आप एक बंद कमरे में, वहाँ पे अंधेरा है और बाहर एकाएक आप निकलते हैं, सूर्य की प्रकाश आपके आंखों पर पड़ती है, तो आपका आँख उस समय बहुत सिकुड़ जाता है, छोटा हो जाता है। जबकि अगर आप लाइट से अगर अंधेरे में आते हैं तो वहाँ पे आपका आँख ऐसे बड़ा हो जाता है, पुतली का साइज। तो इसमें आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा कि तेज प्रकाश में पुतली का आकार छोटा हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही, और मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नए नए क्वेश्चंस के साथ।